त्रिप्ती डिमरी का जन्म 23 फरवरी 1994 को आरशिकेश उत्तराखंड भारत में हुआ उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा स्थानिय विद्याले से प्राप्त की और बाद में दिल्ली विश्व विद्याले से सनातक की डिग्री हासिल की त्रिप्ती ने अपने अभिनए करियर की शुरुआत 2018 में फिल्म लायला मजनु से की ये उसकी फर्स्ट लीड रोल मुवी थी त्रिप्ती ने 2023 में फिल्म एनिमल में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई इस फिल्म में उनके साथ रणबीर कपूर, अनिल कपूर और रस्मी का मंदना जैसे बड़े सितारे थे इस फिल्म के बाद त्रिप्ती की लोक प्रियता में काफी इजाफा हुआ और उन्हें एक उभरती हुई स्टार के रूप में देखा जाने लगा एनिमल के बाद त्रिप्ती डिमरी की पहचान बॉलिवुड में तेजी से बढ़ी, उन्होंने विभिन विज्यापनों और पत्रिकाओं में भी काम किया, जिससे उनकी पॉपुलारिटी और भी बढ़ी उनकी अभिनाएक शमता और स्क्रीन प्रजेंस ने दर्शकों का ध्यान खींचा एनिमल के बाद त्रिप्ती के करियर ने एक नया मोड लिया, उनकी फिल्मों की संख्या और उनके काम के प्रती दर्शकों की रुची में भी व्रिद्ध हुई उन्होंने विभिन प्रकार की भूमिकाएं निभाने का प्रयास किया, जिससे उन्हें अलग-अलग दर्शकों के बीच पहचान मिली त्रिप्ती डिमरी एक प्रतिभाशाली अभिनेत्री हैं, जिन्होंने अपनी मेहनत और लगन से बॉलिवुड में अपनी जगे बनाई है आने वाले समय में उनकी और भी कई फिल्में देखने को मिल सकती हैं, जिससे उनके फैंस को और भी रोमांचक सामगरी मिलेगी